जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को साल 2021 में हरितालिका तीज व्रत की पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे। सुबह की पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, शाम के पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, जिसे प्रदोष काल भी बोला जाता है, तो प्रदोष काल की पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे। साथ ही साथ हम व्रत से जुड़े नियम की भी जानकारी देंगे। जो महिलाएं पहली बार या जो कुंवारी कन्याएं पहली बार व्रत रख रही हो, उनको नियम को जानना जरूरी है, नियम अपनाना जरूरी होता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। हरितालिका तीज का व्रत भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन माता गौरी और भगवान शिव की विधिवत पूजा की जाती है, साथ ही निर्जला व्रत किया जाता है। इस व्रत को कुंवारी कन्या अपने सुयोग और मनचाहे वर प्राप्ति के लिए करती है, तो सुहागिन महिला अपने अखंड सौभाग्य एवं पति की दीर्घायु के लिए रखती है। यह बहुत ही कठिन व्रत माना जाता है। यह व्रत निर्जला और निराहार किया जाता है। पूरे दिन रात एवं अगले दिन सूर्योदय तक कुछ भी ग्रहण नहीं किया जाता। व्रत तो एक दिन का होता है, लेकिन नियमों का पालन तीन दिन किया जाता है। व्रत के एक दिन पहले नहाए खाए होता है। उस दिन महिलाएं बाल धोकर नहाकर शुद्ध होती है और सात्विक भोजन करती है। क्रोध नहीं करना होता है व्रत वाले दिन, ब्रह्मचर्य का पालन करना होता है। दूसरे दिन व्रत का होता है, हरितालिका तीज का व्रत। इस दिन निराहार एवं निर्जला रहना होता है एवं संध्या समय में सोलह श्रृंगार करके भगवान शिव और माता पार्वती की काली मिट्टी से बनी प्रतिमा की पूजा की जाती है विधिवत रूप से। प्रदोष काल में हरितालिका तीज की पूजा की जाती है। इस दिन चाहे तो आप शिव पार्वती की फ़ोटो की विधिवत पूजा करें, या अगर आपको काली मिट्टी मिल जाती है तो उससे शिव पार्वती की प्रतिमा बना लें और उसकी विधिवत पूजा करें। जो आपने मिट्टी की प्रतिमा बनाई है उसे एक चौकी पे लाल कपड़ा बिछाकर आप उस पर स्थापना करें, कलश की स्थापना करें। सबसे पहले भगवान गणेश की विधिवत पूजा करें, उसके बाद शंकर पार्वती की पूजा करें, भगवान शिव को वस्त्र अर्पित करें, माता पार्वती को सुहाग की सामग्री अर्पित करें, फल फूल धूप दीप इत्यादि देकर हरतालिका तीज व्रत की कथा सुने, आरती करें और अगले दिन प्रातःकाल पुनः स्नान आदि से निवृत्त होकर पुनः विधिवत पूजा करें और खीरे और ककड़ी एवं हलवा का भोग लगाकर माता पार्वती से सुहाग लिया जाता है। उसके बाद हलवा और ककड़ी खाकर ही व्रत का पारण किया जाता है। व्रत का नियम यह है कि अगर आपने एक बार यह व्रत शुरू कर दिया है तो जीवन भर यह व्रत करना होगा। अगर आप असमर्थ हैं, बीमार की वजह से यह व्रत नहीं कर सकती हैं तो अपने पति से करवा लें। व्रती को इस दिन क्रोध, तनाव, गुस्सा, चुगली नहीं करना चाहिए। मन को काबू में रखें और पूरे दिन भगवान की भक्ति करते रहें। इस व्रत में रात्रि जागरण करना है, पूरे रात भजन कीर्तन करना है, सोना वर्जित माना जाता है। सोलह श्रृंगार अवश्य करें, नए एवं कोरे वस्त्र पहने। हरतालिका तीज व्रत के दिन पति का दिया हुआ अगर कपड़ा पहनती हैं तो अच्छा होगा। आज के दिन अगर सास सुहाग की सामग्री अपनी बहू को देती है तो बहुत शुभ माना जाता है। जैसे अगर वो चूड़ी, सिंदूर, बिंदी या कपड़े देती है तो बहू के सौभाग्य में वृद्धि होती है। व्रत के अगले दिन दान स्वरूप सुहाग की सामग्री अवश्य दान करें। अब चलिए जानते हैं कि हरितालिका तीज में पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। वैसे तो यह व्रत पूरे निराहार और निर्जला रहना रहता है। वैसे तो हरितालिका तीज का व्रत निर्जला और निराहार किया जाता है, लेकिन गर्भवती महिलाएं वो पूरे दिन निर्जला व्रत नहीं रह सकती है, तो उसके लिए पूजा का मुहूर्त सुबह में है। अगर आप निर्जला नहीं रह सकती हैं तो आप सुबह के समय शुभ मुहूर्त देखकर पूजा कर ले और उसके बाद आप फल और जल ग्रहण कर सकती हैं। लेकिन हरितालिका तीज का व्रत का नियम है कि इसकी पूजा प्रदोष काल में होती है। तो प्रदोष काल का शुभ मुहूर्त क्या है और सुबह की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, तो चलिए वो डिटेल्स हम स्क्रीन पे दे दे रहे हैं, आप उसे ध्यान से देख लेंगे। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बावजूद अगर हरितालिका तीज व्रत से जुड़े कोई सवाल आपके मन में है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकती हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी।